यूएई के शार्जा से हिद्रबाद जाने वाली इंजिगो फ्लाइट में तक्नीकी खराबी आने के बाद पाकिस्तान के कराची में एमजनसी लेंजन की गई विमान में सवार सभी यात्री सुरक्षत हैं वहीं इंजिगो एरलाइन्स ने घटना की जानकारी देते हुए बताया कि पाइलिट द्वारा विमान में तक्नीकी खराबी देखे जाने के बाद एतियात के तोर पर विमान को पाकिस्तान के कराची की ओर मोड दिया गया यात्रियों को हिदराबाद ले जाने के लिए कराची के लिए एक अतिरिक्त उरान भेजी जा रही है बता दे कि दो सपता में कराची में उतरने वाली ये दूसरी भारतीय एरलाइन है बता दे कि इससे पहले 5 जुलाई को दिली से दुबै जाने वाली स्पाइस जेट की SG-11 फ्लाइट में तक्नीकी खराबी आने के बाद पाकिस्तान के कराची में ही एमर्जनसी लेंडिंग कराए गई थी वहीं इससे पहले 14 जुलाई की शाम को दिली से वडोद्रा जा रही इंटिगो फ्लाइट की जैपुर में एमर्जनसी लेंडिंग कराए गई थी बताया गया था कि विमान में कुछ तक्नीकी खराबी आ गई थी जिसके बाद रतियात के तौर पर इसकी आपात लेंडिंग कराए गई गौर तलब है कि पिछले कुछ दिनों में भारत में कई फ्लाइट को आपात तौर पर उतारे जाने की खबरे आ चुकी है झाल